कई मारते आग की लप्टों में घिरी नजर आ रही हैं बड़ी जानकारी आपको देरहे हैं जहां दक्षणी बेरूत में इसलों की सेना और आ problems he Iohi दक्षणी बिरूत में लेवनान के दक्षणी बिरूत में ये हमला किया गया हो जैसा कि आपको मालूम है कि एक दिन पहले ही जब इरान ने इसराइल के कुछ हिलाकों में हमला किया था इस दौरान अब इसराइल ने साफ किया था कि इसका मुहतोर जबाब दिया जाएगा और एक बार फिर से लेवनान के दक्षडी बेरूत में इसराइल ने हवाई हमला किया है पहली बार हवाई हमला किये जाने की जानकारी है और इस दुरान पूरा इलाका मलवे में तबदील हो चुका है पूरा इलाका जवक्त ध्वस्त नजर आ रहा है कई जो इमारते हैं वो आग क्यों मंचों से ये कोशिश की गई है कि जो युद्ध हो रहा है ये शान्त हो जाए लेकिन उसके बाब जूर लगतार एक दूसरे को जवाबी हमले में लगतार नुकसान भी दोनों देश उठा रहे हैं और इसमें आम जन को हानी पहुच रही है मिसाइल हमले का बदला लेने के लिए इसराइल ने इरान के परमालू ठिकाने और तेल के कुए को जलाने का वार प्लैंट बनाया है ब्रिटेन के जंगी जेट भी इसराइल के साथ युद्ध में उतर गए हैं सूपर पावर अमेरिका ने युद्ध में हर तरह से साथ देने का अलान कर दिया है अमेरिका के अलान से इरान से जादा तुर्की में खलबली मचा दी गई है इसराइल ने नसरल्ला को मारा तो युद्ध में एरान आया इरान ने इसराइल को देल आया तो वार जोन में अमेरिका आया अमेरिका के युद्ध में आते ही क्या पुतिन ने खाड़ी में दी दस्तक आरपार का युद्ध है ये अब किसी के रूखे ना रूखेगा हर खेमे में अलान हो चुका है इस्राइल और इस्लामिक फाइटर की लडाई महा युद्ध में बदल गई है बीशन हमले शुरू हो चुके हैं हाइपरस्वानिक मिसाइल फट रही है जैसे लेबनान दहल रहा है वैसे ही इस्राइल में कोहराम मचा है हेरान के हमले के बाद इस युद्ध में अमेरिका ने भी दमदार एंट्री कर ली है तुर्की भी इस्राइल के खलाफ मोर्चा खोल चुका है मतलब ये कि महा युद्ध में अब महा शक्तियों के हत्यारों की टक्कर शुरू होगी इस्राइल को 181 फटह मिसाइल हमले से दहलाने के बाद इरान ने जो ऐलान किया है उसने पूरी दुनिया को खत्रे में डाल दिया है इरान के सुप्रीम लीडर अली खाम नहीं ने अमेरिका को सीधी चुनौती देते हुए खाड़ी मुलकों से फौरन रफ़द अफ़़ँ होने का फर्मान सुनाया है इसराइल पर हमले का जश्ट ने जिस तरहां से एरान समर्तित लड़ा के मना रहे हैं उससे सूपर पावर अमेरिका बुखलाया हुआ है एरान ने इसराइल पर मिसाल स्ट्राइक को सिर्फ ट्रेलर कहकर आगे की तबाही से अलर्ट भी कर दिया है तहरान के सीक्रेट लोकेशन से खामने के मेसे जाने भर की देर थी की कैई मुलकों में हाई लेवल मीटिक शूरू हो गई प्रेजिडेंट जो बाइडन ने वाइट हाउस के रूजवेल्ट रूम से हाई लेवल मीटिंग बुला कर इसराइल को फुल सपोर्ट का अलान किया है प्रेजिडेंट बाइडन ने इसराइल पर हुए हमले की कीमत तहरान से वसूनले की धमकी देने के साथ खाड़ी के सभी यूएस बेस पर हाई इलर्ट कर दिया है इसराइल के साथ मिलकर अमेरिका खाड़ी में नए वार प्लान पर जल्द आक्शन ले सकता है अमेरिका के ओपन एलान के बाद भी इरान में जश्ट का दोर जारी है इरान की सड़कों पर बैनर कोस्टर में युद्ध के लिए रेडी होने की धमकी दी जा रही है मायने ये कि अब इरान अपने सभी हिसाब चुकाने के मूड में है लेकिन सूपर पावर से इरान कितने दिन युद्ध कर पाएगा अमेरिका के हत्यारू की काट इरान कहां से लाएगा क्या इरान अरब देशों के दम से अमेरिका इसराइल से युद्ध जीतने का भ्रम तो नहीं पाल रहा इरान के दुस्साहस की असल डीटेल जानने से पहले अरब वर्ल्ड से आया ये मैसिज भी सुन लीजिये मैसिज है साओधी अरब का, मैसिज है इरान के लिए जिसमें साफ कहा गया है कि साओधी अरब खाड़ी में वार टेंशन को बढ़ने नहीं देना चाहता साओधी अरब का मैसिज इरान के लिए अलारम है जबकि ताकतवर तुर्की भी अमेरिका के वार जोन में आने से देहल गया है तुर्की के प्रेजिडेंट अर्दौान को डर सता रहा है कि इरान के बाद उनका ही नंबर है तुर्की की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अर्दौान ने अंकारा में अपने भाशन में ये डर बयां किया अर्दौान ने नेतनियाहू को डारेक धमकी देकर तुर्की को टार्गेट बनाने से पहले सौ बार सोचने के लिए कहा है इस्राइली दुर दूर्दूर्म इसलाम डून्यास ऑइन शेकिल्टे वतन साउमस ने मुतलगा लुबनन हलकि वे हुकूमति ने यनंदे ल्मालीद बिस तुरकिये वे तुर्क मिल्यती अलारक बुजर गूंडरिने तुर्की डरा हुआ है, सौधी अरब शान्ती का पैगाम दे रहा है फिर एरान युद्द की ललकार किसके दम से बर रहा है वार जोन में तहल का मचाने की शुरुआत, इसराइल कैसे करता है ये बेरूत की बरबादी बताती है इरान की विसाइल स्ट्राइक का जवाब इसराइल भ्यानक पलटवार करेगा इसमें किसी को शक नहीं तो क्या इरान रूस और चीन के बैकप से अमेरिका से भुडने जा रहा है इरान ने ओपरेशन क्रू प्रॉमिस डू का जोकिम किसके कहने पर मोल लिया है पश्चिमी मीडिया रिपोर्ट्स में इसको लेकर जो दावा किया जा रहा है वो बेहट दराबना है रूस ने पश्चिमेशिया के युद्व संकट का ठीकरा अमेरिका पर पोड़ दिया है प्रेजिडेंट पुतिन ने बाइडन को जम कर कोसा है रूस के विदेश मंतराले की प्रवक्ता मारिया जखरोवा ने ट्रेलिक्राम पोस्ट में दावा किया पश्चिमेशिया में बाइडन पूरी तरहा विफल रहे है पूनी संगर्ष बढ़ता जा रहा है ये वाइट हाउस के समच से बाहर है अमेरिका सिर्फ वियान से संकटों को हलक करने में लगा है जो उसके बसका नहीं इसराइल के हमले के बाद लिबनान को राहत पैकेज भेज कर रूस ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है खाड़ युद में फिलहाल रूस इरान खेमे में है चीन पहले ही इरान को सेटेलाइट डील करके मदद पहुचा रहा है लेकिन वार्जोन में ये दोनों देश इरान के साथ उतरेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है खासकर चीन उधर अमेरिका तैकर चुका है कि अब की बार इरान का पक्का इलाज करेगा इरान को गुटनों पर लाने में अमेरिका और इसराइल को ज्यादा जोर भी नहीं लगाना पड़ेगा अमेरिका इसराइल को हर तरहां से मदद पहुचाता है हमास पर बरस रहे मिसाइल हों इस बुल्ला के एड़े पर फट रहे रॉकेट हों या फिर हूती विद्रोईयों को दहला रहे जंगी जेट ये सबी हतियार मेड इन अमेरिका है इसराइल सूपर पावर के दम पर सभी दुश्मनों से अकेले लड़ रहा है ऐसे में इरान ने अगर इसराइल में घुश कर हमले की हिमाकर दिशाए तो अमेरिका को इरान को सबक सिखाने में वक्त नहीं लगेगा अमेरिका के साइन और येड घारी के देशों में है जहां करीब 40,000 जवान तैनाथ है बहरीन में मौझोद इसा एर बेस को अमेरिकी वायू सेना संचालित करती है बहरीन में अमेरिका का बड़ा मिलिटरी बेस भी मौजूद है बहरीन में नेवल फोसिस सेंट्रल कमांड और अमेरिकी नौसेना के पांचवे बेड़े का मुख्याल्ले भी है इसके लावा भी अमेरिका के वेड, उमान, इराक, जौर्डन, फिलिपीन्स, कतर, सौधी अरब, सेशल्स, सीरिया, थाइलेंड और सैयुक तरब अमिरात में सेंट्नेड मौजूद है अमेरिका के जंगी बेड़े चलते फिरते परमाणू बोदाम है यूएस नेवी के एरक्राफ कैरियर ऐसे न्यूकलियर हतियारों से लेस रहते हैं जो किसी भी देश को पल भर में परमाणू धमाके का एसास करा सकते हैं अमेरिका के आटमी हमले का जवाब देने की ताकत बिलहाल इरान के पास नहीं है चीन जैसे मौका परस दोस्स से एरान को एटमी हतियार हासिल करने के एसरत कभी पूरी नहीं हो सकती बचे पुतिन तो वो इस यूद के गेम चेंजर सावित हो सकते हैं जिने दुनिया मोस्ट पाउफुल लीडर कहती है यूकरेन की तबाही पुतिन के प्रचंड क्रोध का जिन्दा समूत है पुतिन का एरान के साथ यूद में आने से एटमी पावर का भी पढला एरान के हक में चला जाएगा लेकिन ये यूद तब पूरी दुनिया पर भारी पड़ेगा वज़े है एटमी धमाके अमेरिका के आटम पम का धमाका इस धर्ती ने एक बार जिला है परमानूत रासिती से बचने का कोई भी रास्ता इंसानों के पास पिलहाल तो नहीं है और इस वक्त एक बड़ी खबर आरी जाए इसराइल लेपनान युदे से जुड़ी बहुत बड़ी जानकारी हसन नसरल्लाह का दामाद मारा गया है दमिश्क में हसन जाफर अलकासिर मारा गया इसराइल के हवाई हमले में मारा गया अलकासिर और आप जैसे कि पहले से मालूम है कि जो हिजबुल्लाह संगठन का चीफ है नसरल्लाह और उसकी बेटी जैना वो पहले ही मारे जा चुके हैं लेकिन अब एक बहुत बड़ी जानकारी यह है कि हसन नसरल्लाह का दामाद मारा गया है दमिश्क में हसन जाफर अली कासिर मारा गया इस्राइल हवाई हमले कर रहा है और इस हवाई हमले में अलकासिर की मौत हुई है तो बड़ी जानकारी जहां दमिश्क में हसन जाफरल कासिर मारा गया है जाहे इस्राइल लेबना युद्ध से जुड़ी ये बहुत बड़ी अपडेट हसन नसरल्ला का दमार मारा गया इरान को जवाब देने से पहले ही इस्राइल को ग्राउंड ऑपरिशन में बहुत बड़ा जटका लगा हिस्बुल्ला के खिलाफ क्या इस्राइल ये युद्ध जीतेगा या फिर हारेगा इन सवालों ने नितन्याहू को तब परिशान कर दिया इस वक्त इस्राइल के एक ला इतनी मिसाइल एक साथ गिरेंगी तो क्या होगा इरान के एक हमले ने एक अक्तूबर को पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है इतनी मिसाइल से एक साथ बचाएगा कौन? इतने बड़े हमले के बाद इसराइल के सामने सबसे बड़ा सवाल ये मिसाइल नहीं बलकि नितन्याहू के सामने इससे भी बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका है दक्षिन लिबनान में शुरू हुआ इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के साथ ही फस चुका है इस बुल्ला ने बॉर्डर पार करने वाली इसराइल की कमांडो यूनिट पर बड़ा हमला किया और उसको खदेड दिया मीडिया में ऐसा दावा किया जा रहा है कि इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन पहले दिन फेल हो गया है इसमें कोई शक नहीं कि लिबनान इसराइल बॉर्डर पर बड़ी ललाई शुरू हो चुकी है इसबुल्ला को जड़ से खत्म करने वाला उपरेशन इसराइल ने लॉंच किया इसका वीडियो भी भीजा लेकिन जब इरान एक अक्तूबर को इसराइल के मिलिटरी बेस पर बिजाइल दाग रहा था तब लिबनान इसराइल बॉर्डर पर एक बहुत ही खतरनाक उपरेशन जारी था इसबुल्ला का दावा है कि उसने इसराइली कमांडों को ओदेशा और कफार किला के इलाके में बड़ी टक कर दी है उसके कैई कमांडों मारे गए हैं कैई घायल हुए हैं पॉइंट ब्लांक रेंज से भी हमले का दावा किया गया है एक तरफ नेतन्याहू का लिबनान के खलाफ ग्राउंड ऑपरेशन है तो दूसरी तरफ इरान की तरफ से इसराइल पर मिसाइल अटैक इसराइल इस वक्त बहुत ज्यादा प्रेशर में है इसराइल को तेहरान को भी जवाब देना है और लिबनान में भी ऑपरेशन करना है नेतन्याहू इस वक्त कैई मोर्चों पर घिर चुके हैं इस खबर से बाइडन बहुत जादा बेचैन है और आगे इस युद्ध का अंजाम क्या होगा इसे लेकर मॉस्कों में वैठे वलादमीर पुतिन भी टेंशन में हैं इस वक्त दुनिया में चार पावर सेंटर तयार हो चुके हैं जो इस युद्ध का फैसला करेंगे वाशिंटन डी सी में वाइट हाउस क्या अमेरिका इसराइल की मदद के लिए डायरेक्ट इस युद्ध में पूदेगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में क्या फैसला होने वाला है तीसरा शहर इरान की राजधानी तहरान जहां सुप्रीम लीडर अलिखामनेई का वार रूम बड़े फैसले ले सकता है और चौता शहर है रूस की कैपिटल मॉस्को जहां से अब सिर्फ युक्रेन नहीं बल्कि इरान इसराइल के मोर्चे को भी मेसिज पहुचाया जा सकता है इस वक्त पूरा पश्चिमेशिया महायुद के जलते हुए तवे पर बैठा हुआ है नीचे आख सुलग रही है बं मिसाइलों और ड्रोन के हमलों से इस बार ऐसी तबाही की गारंटी दी जा रही है कि तलवीव से लेकर तहरान तक दहशत पहली हुई है एरान के हमले के बाद अफगेंद इसराइल के पाले में और नेतन याहू लगातार मीटिंग करके पूछ रहे हैं कि इरान को कैसे जवाब दिया जाए इस बुल्ला को कैसे खत्म किया जाए इनल कासो दे लीवानों इंसिस्टीमोस एंके ला इंवाश्यों तर्रेस्ट्रे डेवे देटेनर से या कि हान जेगादो इंफोर्माशने स्मय प्रेकूपंते सेस्ता माणा इस्पाइन इस्ता फिर्मेंटे कॉंप्रमे्टिदा को ला वाप्रीकाशन दे रर्सलूट्स्ऋन 1701 दिक उस्पार्च। है नच्चुन रॉप्जवीग शिगे असन नसरल्ला को इसराइल ने एरिस्ट्राइक में खत्म कर दिया इसके बाद पहली अक्तूबर को ही इरान ने इसराइल पर हमला कर दिया सवाल है कि क्या इसी महीने अमेरिका और रूस भी इस युद्ध में कूदेंगे और महा युद्ध शुरू हो जाएगा इस वक्त एरान और इसराइल दो कैम्पों में बटे हुए हैं इसे महाशक्तियों की टककर कहा जा सकता है एक तरफ अमेरिका है तो दूसरी तरफ रूस है और यही दुन्या का सबसे बड़ा खौफ भी है क्योंकि अमेरिका इसराइल के साथ है और रूस इरान के साथ ये चारों ताकत ऐसी है कि इनकी टककर वर्ल्ड वार की वज़े बन सकती है अमेरिका ने इसराइल को गोले बारूत की सप्लाई पिछले कुछ महीनों में तेज किये बंकर बस्टर से लेकर हर तरहां का बम इसराइल को सप्लाई किया गया है लेकिन एक अक्तूबर की रात को इरान के मिसाइल अटाक ने साबित कर दिया कि इसराइल चाहे जिसकी मदद ले जिससे हत्यार ले कोई भी उसकी ढाल बने इरान नसरल्ला से लेकर हानिया सब का बदला, अकेले अपने दम पढ़ ले सकता है अब सब कुछ नेतन्याहू के वार रूम पर निर्भर करता है वो क्या फैसले लेंगे, क्या इसराइल कुछ बड़ा करने की सोच रहा है क्योंकि इसराइल के सामने चुनौती सिर्फ इरान नहीं, बलकि चार मैदान है जहां युद आक्टिव मोर्ड में चल रहा है पहला फ्रंट गजा है जहां इसराइल हमास से लड़ रहा है दूसरा फ्रंट लिबनान है जहां इसराइल हिजबुल्ला से लड़ रहा है तीसरा फ्रंट यमन है जहां इसराइल हूती के एड़ों पर बंबारी कर चुका है अब चौता फरंट इराक बन सकता है क्योंकि इराक में इरान के समर्तनवाला मिलिशिया गुड हशदल शाबी भी आक्टिब हो गया है जब इरान के मिसाइल इसराइल पर गिर रही थी तब ही यमन में भी होती अपनी कुद्स फाइब मिसाइल इसराइल पर फायर कर रहे थे इन लुड इसराइल इसराइली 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 मोर्चे बढ़ने से इसरायल के ग्राउंड ओपरेशन की काम्याबी पर सवाल उठने लगे हैं एक अक्तूबर की रात इरान के मिसाइल अटैक ने इसरायल के ग्राउंड ओपरेशन को मुश्किल में डाल दिया है अमेरिका को भी खत्रा है कि इसराइल का हाल फिर वर्ष 2000 और 2006 जैसा ना हो अमेरिका पहले भी कह चुका है कि वो नहीं चाहता कि घाजा के अलावा इसराइल किसी दूसरे फ्रेंट पर लड़ने के लिए मजबूर हो जाए दो हजाए कि इसराइल अमेरिका से इस बार भी पूरा बैक अप चाहता है नेतन्याहू लेबनान में घुसकर हिजबुल्ला को कोने कोने से खत्म करना चाहते हैं इसे आप नेतन्याहू का ओपरेशन ओल आउट भी कह सकते हैं लेकिन इससे पहले ही इरान ने कर दी इसराइल पर सर्जिकल मिसाइल स्ट्राइक सवाल ये